दिल्ली के पौश इलाकों की उची इमारतों के पास शुक्रबार को हेलिकॉप्टर की गरगराहत की आवाजे सुनकर सब चौक गए उससे भी ज्यादा हैरान करने वाला नजारा तो तब था जब अचानक NCG कमांडो हेलिकॉप्टर से रसी के सहारे बिल्दिन की छटों पर उतरने लगते हैं कुछ लोगों को लगा कोई आतन की हमला हुआ है वही कुछ लोग सोचने लगे शायद बिल्दिन में आग लग गई है लेकिन ऐसा कुछ नहीं था दरसल NSG कमांडों ने दिल्ली में G.B.S. शिखर सम्मेलन के लिए सुरक्षा तयारी के हिस्से के तौर पर दिल्ली की महत्वपून उची इमारतों पर हवाई हमले का अभ्यास किया G.B.S. सम्मेलन के मद्दे नजर दिल्ली की सुरक्षा व्यवस्था को चाप चौबन किया जा रहा है ये भी उसी कड़ी का हिस्सा था दिल्ली कुलिस ने G.B.S. सम्मेलन के दौरान किसी भी प्रकार की गुस्पैट आतनकवादी गतिविधी या तोड़फोर के खिलाफ सुरक्षा के पुप्ता इंतजाम किये है उन्होंने बताया कि केंद्रिय सशस्त्र पुलिस बल्ट C.A.P.F. और राश्ट्रिय सुरक्षा गार एनिस्ची इन बंदोबस्त में दिल्ली पुलिस की सहायता कर रहे है विशेश पुलिस आयुक्त सुरक्षा मधूप तिवारी ने कहा कि विशेश पुलिस आयुक्त दर्जे के अधिकारी बड़े आयोचन स्थलों पर सुरक्षा की कमान समभालेंगे उन्होंने कहा होटलों में पुलिस उपायुक, DCP, स्तर के अधिकारी कैम्प कमांडर के रूप में काम करेंगे बाकि पूरी दिल्ली हाई अलग पर रहेगी तिवारी ने कहा कि दिल्ली पुलिस के आधे से अधिक कर्मी सम्मेलन की सुरक्षा में लगे रहेंगे उन्होंने कहा कि व्यवस्था इस तरह से की गई है कि आम आदमी को अजुविधा नहीं हो भारत 9 और 10 सितंबर को नई दिल्ली में जी बीज शिक्षर सम्मेलन की मेजबानी करेगा